हेलो फ्रेंड्स, Mamta's Creations में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। तो आज मैं बहुत ही यूनिक चीज़ लेके आई हूँ और मेरे हस्बैंड ने ला के एक गिफ्ट दिया है। उन्होंने कहा आप इतनी अच्छी अच्छी वीडियो बनाते हो, तो मुझे ये आज गिफ्ट में मिला है और ये बहुत अच्छा Steamer है।
तो ये थ्री इन वन कढ़ाई है।
और इसमें जो चीज़ बनाते हैं वो बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट बन के तैयार होती है। तो मैं बना के भी बताऊँगी। तो मुझे नॉर्मली Steamer लगा, लेकिन मैंने जब इसमें चीज़ें बनाई तो इसमें बहुत ही अच्छे बन के तैयार हुई। तो आप विश्वास नहीं मानेंगे कि इसमें कितनी अच्छी बन के तैयार होती हैं। तो इसमें सेवन पीस मिलते हैं हमें। तो इसमें देखेंगे हमें क्या क्या पीस मिले हैं। तो इसमें ये ढक्कन मिला है, तो ये हमारी प्लेटों को अच्छे से कवर करता है। और इसके साथ ही हमें मिनी इडली का स्टैंड मिला है, जिसमें हम छौंके भी बना सकते हैं। और दो हमें प्लेट हैं, नॉर्मल इडली के स्टैंड है और दो ही प्लेट हमें तो खमन ढोकला बनाने की प्लेटें मिली हैं। सब बहुत ही सॉफ्ट खमन ढोकला बन के तैयार होता है। और, और इसके साथ ही हमें एक जाली मिलेगी स्टीम करने के लिए।
तो ये थ्री इन वन कढ़ाई Steamer है और मैं आपको गट्टे भी बना के बताऊँगी। अगर आप पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं इसकी वीडियो भी जल्दी शेयर करूँगी।
तो दो प्लेटों के साथ हम खमन ढोकला भी बना सकते हैं और इडली भी बना सकते हैं। अच्छी हैं और दो एक साथ खमन ढोकला बनेगा हमारा। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें ये बड़ी इडली की दो प्लेटें दी गई हैं, जिसे मैं खोल के बताती हूँ। और इसका जो स्टील है बहुत ही अच्छा है और बहुत मजबूत है। तो फ्रेंड्स, जब मैंने इसमें इडली बनाई और मैंने गट्टे बनाए और खमन ढोकला बनाए तो मुझे ही विश्वास नहीं हुआ कि इतने अच्छे से बन के तैयार होती हैं। तो जब हम नॉर्मली हम भगोनी में बनाते हैं, कोई चलनी वगैरह रख के, तो इतनी अच्छी से नहीं बनती। तो जब भी आपको इस तरह का Steamer मिले तो आप ज़रूर ख़रीदें। तो जब भी कोई मेहमान हमारे घर में आते हैं तो हम इसमें फटाफट से बना के खिला सकते हैं और इसमें टाइम भी बहुत कम लगता है। दो दो प्लेटों की वजह से इसमें हमारा जल्दी से नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। और इसके साथ जो कढ़ाई हमें मिलती है उसको भी हम अलग से प्रयोग कर सकते हैं। स्टीम करनी हो तो वो भी कर सकते हैं। तो एक साथ भी हमारी सारी चीज़ें बन जाएंगी और अलग-अलग बनाना चाहते हैं तो अलग-अलग भी बन जाएंगी। तो फ्रेंड्स, मुझे बहुत ही पसंद आया है और जो मैंने चीज़ें बनाई हैं इसमें बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हुई हैं। बाकी हम स्टीम करते हैं भगोनी में, उसमें इतनी अच्छी नहीं बनती, लेकिन इसमें बहुत अच्छे से तैयार होती है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसको ज़रूर लेके आइए। हमें बीच में कोई भी स्टैंड लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसकी ग्रिप देखिए, इसमें ग्रिप में फंस जाता है तो ये प्लेट आराम से सेट हो जाती है इसमें। तो इस तरह से हम इसको अलग-अलग करके भी बना सकते हैं और एक साथ भी बना सकते हैं। तो इस तरह की हम कोई भी चीज़ एक बार ले आते हैं तो हमेशा हमारे काम में आती है।
तो इससे हमारा काम भी आसान हो जाता है और समय की भी बचत होती है। तो हर प्लेट के साथ इसमें स्टैंड भी दिए गए हैं जो अच्छे से सेट हो जाते हैं और उठाने में भी आसानी रहती है। तो हम नीचे कढ़ाई में पानी रखेंगे और इसको स्टीम करने के लिए रख देंगे और इसके जो साथ हैंडल दिए गए हैं वो भी आसानी से गर्म नहीं होते और हमारे हाथ भी नहीं जलते, तो उठाने में भी इसको आसानी रहती है। तो हम फटाफट से अपनी कढ़ाई को उठा सकते हैं। तो आप एक चाहे प्लेट रख के हम बना सकते हैं या दो तीन चीज़ें भी एक साथ हम बना सकते हैं। और इसका जो मेटल है वो अच्छी क्वालिटी का है। तो क्वालिटी अच्छी होने की वजह से इसमें कोई भी चीज़ जलती भी नहीं है और आसानी से स्टीम भी हो जाती है। तो मैं इसमें स्टीम करके भी बताऊंगी। तो कोई भी चीज़ हम स्टीम करेंगे तो इसको हम ऐसे खाली भी कर सकते हैं और इसको हम कवर में ही रखेंगे। तो अच्छे से हमारा काम होने के बाद इसको पोंछ दें और इसी पैकेट में रखें तो ये कभी हमारी जंग भी नहीं लगेगा और ख़राब भी नहीं होगा। तो जब भी हम निकालेंगे तो बिल्कुल नया जैसा दिखेगा। तो चलिए अब इसको स्टीम करके भी बताते हैं। तो चलिए अब गैस की ओर चलते हैं। तो ये इसमें एक ख़ास बात है कि इंडक्शन पे भी चल जाता है और गैस पे भी चल जाता है। तो मैं इसको इंडक्शन पे बनाऊंगी।
अब इसमें दो गिलास पानी डालेंगे और इसको गर्म होने के लिए रख देते हैं। पानी गर्म हो जाए तो हम अपनी मनचाही प्लेट को इसमें सेट करते हैं।
स्टीम की हमने प्लेट ले ली है तो इसको लगा देते हैं। ये अच्छे से ग्रिप में फंस जाती है, कोई स्टैंड लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती और इसको कवर कर देते हैं। तो मुझे सबसे अच्छा इंडक्शन पे बनाना अच्छा लगता है, इसमें बर्तन जलते भी नहीं हैं। और ये मेरे वीडियो बनाने की जगह है जहाँ मैं इसको बनाती हूँ, अपनी वीडियो शूट करती हूँ। तो ये देखिए ऊपर लाइटिंग दी गई है जिसकी वजह से बहुत अच्छे से रोशनी आती है। तो इसमें अलग से लाइट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये प्रॉपर रोशनी आती है इस पर। और ये गैस के ऊपर चिमनी दी गई है, इसमें भी हमारी लाइटें लगी हुई हैं।
तो फ्रेंड्स, ये आइडिया कैसा लगा तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो जब हम वीडियो शूट करते हैं या खाना बनाते हैं तो अलग से हमें लाइटिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती, इससे प्रॉपर रोशनी मिल जाती है।
तो अब मैं इसमें बेसन के गट्टे बना के बताऊंगी। तो मैंने बेसन में ये मसाले डाल लिए और इसको मैंने छाछ में भिगोया है। तो छाछ में ही हम भिगोएंगे तो बहुत अच्छे से सॉफ्ट बन जाते हैं। और हमने सारे मसाले डाले हैं और इसमें थोड़ा सा हम खाने का सोडा डालेंगे और इसको अच्छे से फेंट के और इसमें देखिए मैंने ये गट्टे बना के रखे हैं और इसको स्टीम करेंगे। जो इसमें स्टीम होते हैं वो अलग ही क्वालिटी के होते हैं। हमारे गट्टे बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं। तो हम भगोने में बनाएंगे तो इस तरह से नहीं बनेंगे, लेकिन इसमें बहुत अच्छे से हमारे बन के तैयार हुए हैं। तो मैंने इस तरह स्वीट कॉर्न को भी इसी तरह मैंने स्टीम किया है और इसमें बहुत जल्दी से बन के तैयार हो जाते हैं।
तो इसमें एक से दो मिनट का ही समय लगता है।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने खमण भी बनाया, तो खमण भी हमारा कितना सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। ये मैंने बेसन का ही बनाया। तो जब मैं पहले बनाती थी थोड़ा हार्ड रह जाता था, लेकिन मैंने इसमें Steamer में बनाया तो बहुत अच्छे से बन के तैयार हुआ है। देखिए कितना सॉफ्ट है। तो मैंने खमण दोनों प्लेटों में तैयार किया है।
अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने इडली बनाई है, ये छोटी मिनी इडली है तो इसको हम ऐसे छोंक के खा सकते हैं। और बड़ी इडली का भी स्टैंड दिया गया है, इसमें बड़ी बड़ी इडली भी बनाई है। तो इडली के हमें तीन प्लेटें मिली हैं, एक छोटी और दो बड़ी हैं। तो इसमें हम फटाफट से कोई मेहमान आ जाए तो हम जल्दी से हम बना के खिला सकते हैं। टाइम भी कम लगता है। तो मुझे उम्मीद है जी आज की वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। और अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कीजिए, जिससे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहेंगे। मिलते हैं फिर एक न्यू वीडियो में, जब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।